नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका TV30 इंडिया के प्रोग्राम Entertainment Inside में और मैं हूँ आपके साथ DP का पात्रे दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे बॉलिवुट को बहतरे इन गाने देने वाली सिंगर के बारे में जिनोंने बहुत ही कम समय में फिल्म इंडरस्ट्री में अपनी एक अलग पैचान बनाई है दोस्तों बॉलिवुट में अपनी जगा बनाने के लिए बहुत स्ट्रगल करना परता है लेकिन जल्दी पॉपुलेरिटी किसी को नहीं मिलती और बहुत कम समय में ये पॉपुलेरिटी हासिल की है नेहा ककड ने नेहा ककड का जन्म 6 जोन 1988 रिसी केस में हुआ था नेहा ककड अपने माता पिता की सबसे छोटी और लाडली बीटी है नेहा ककड की एक बड़ी बहन सौनू ककड और भाई टौनी ककड है अब नेहा ककड के भाई बहन के बारे में बात हो ही रही है तो आपको बता दे नेहा ककड के भाई बहन भी दोनों एक अच्छे सिंगर है नेहा ककड को सिंगें का एट्मोसफेर उनीके घर से मिला जब नेहा की बड़ी बेहन, सोनू ककड जागरों में माता की भेटे गाने जाया करती थी तो बेहन का हाथ पकड़ कर नेहा भी जाने लगी माता की महर नेहा पर ऐसी पड़ी कि वह सुपर से भी उपर वाली सिंगर वन गई नेहा का सफर सुरू होता है इंडियन आइडल 2 से नेहा ने इंडियन आइडल 2 में पार्टिसपेट किया था लेकिन वहां वहें नहीं जीत पाई फिर उन्होंने कॉमेडी के तांसेन में पाटिसिपेट किया था और वहां भी उनका डबपा गोल रहा लेकिन समय बीता, और कुछ समय बाद उनकी आवाज योयो हनी सिंग ने सुनी नेहा की आवाज से इंप्रेस होकर योयो हनी सिंग ने उन्हें यारियां फिल्म के सन्नी सन्नी गाने में ओफर दिया और नेहा ने इस गाने को बखुवी निभाया और फिर क्या चल गया उनकी अवास का जादू दुनिया पर फिर तो नेहा ने लंडन ठुमकता मिले हो तुम हमको आओ राजा जैसे सूपर डूपर हिट सौंग दिये नेहा अब इतनी सूपर हिट हो चुकी है कि वह सारे गामापा और इंडियन आइडल जैसे सोबी जज़ कर चुकी है नेहा ककड के उनके फैंस उन्हें सेलफी कुईन कहते हैं क्योंकि वह अकसर अपनी नईनी पोस्टों के कारण अपने फैंस की दिलों में रहती है अगर नेहा ककड के सोशल मीडिया पर फैंस फॉलोईं देखी जाए तो यूटूब पर 89 लाग से अधिक, इंस्टाग्राम पर 23 लाग से अधिक और फेस्बुक आईडी पर तेर्ड करोर से भी अधिक है वैल नेहा हम तो आपकी लंबी उम्र के लिए ही प्रे करेंगे और चाहेंगे कि आप हमें ऐसे ही अच्छे अच्छे गाने देती रहें यदि आपको हमारा यह कारेक्रम पसंद आया हो तो हमारे इस कारेक्रम को शेयर करें और देश और दुनिया की अन्य रोचक खबरों के लिए TV30 इंडिया से जुड़े रहें